हो उस शाम को आपको क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहला मेथड लिख लेना आप लोग, सामग्री पहले लिख लेना। ये नॉर्मली हमारे घर के अंदर की नकारात्मक चीजों को दूर करता है और एक तरह से समझ लीजिए कि आप अपने घर की नजर उतारते हैं, ठीक है। और ये हर एक घरेलू, मतलब जितने भी सांसारिक लोग हैं वो अपने घर के लिए कर सकते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, कोई भी कर सकता है। और इसके लिए बहुत ज्यादा कुछ आडंबर की जरूरत नहीं। <clears throat> होलिका दहन के ठीक पहले, ठीक मतलब एक घंटा पहले, दो घंटा पहले आपको करना यह है कि पहले दो लौंग लेनी है, दो लौंग, दो लौंग को आपको घी में, देसी घी में डुबो लेना है। <clears throat> अच्छे से डुबो के कुछ दो, दो मिनट रख के फिर उसको निकाल लेना। उसको एक पात्र में, एक प्लेट हो अगर, पूजा की जो थाली होती है उसमें रख लेना। उसके बाद एक बताशा, बताशा आता है ना, व्हाइट कलर का जो आता है, एक बताशा लेना और एक साबुत पूरा फुल एक बड़ा वाला पान का पत्ता, ठीक है, <clears throat> डंडी के साथ। ऐसा नहीं कि उसका जो डंडी आप तोड़ दे, ऐसा नहीं, पूरा साबुत होना चाहिए पान का पत्ता। ये तीन चीजों को लेकर आपको करना यह है। अच्छा, उसमें और दो इलायची, इलायची भी डालनी है, ठीक है। चार सामग्रियों को लेकर आपको करना यह है कि अपने घर के जितने भी कोने हैं, कॉर्नर्स, कॉर्नर्स पे उसको सिर्फ जो थाली है आपके हाथ में उसको सिर्फ कॉर्नर, हर एक कॉर्नर के, घर के कॉर्नर कॉर्नर में लेके जाना, लेके जाना है। तीस सेकंड होल्ड करना है और इस तरह से सारे घर के कॉर्नर्स को आप उससे थाली को लेके जाएंगे, तीस सेकंड होल्ड करके जाएंगे, फिर उसको घर के बाहर निकाल के ले आएंगे, बिल्कुल मेन गेट के बाहर। जिनके पास अपना घर है वो बिल्कुल मेन गेट के बाहर, और जो फ्लैट में रहते हैं उनके लिए पूरा अपार्टमेंट के बाहर, पूरा फ्लैट का जो बिल्डिंग है उसके बाहर, मतलब बिल्कुल रोड पे आना, सड़क पे। तो जिनका अपना घर है वो भी बाहर आ जाएंगे और अपने घर की ओर दिखाते हुए उस थाली से उतारा करेंगे सात बार, एंटी क्लॉकवाइज, धीमे धीमे ऊपर से नीचे तक, जितना जितना दूर तक आपका हाथ जा सके एंटी क्लॉकवाइज उतारा करेंगे सात बार, सेवन टाइम्स, ठीक है। उतारा करने के बाद उस चीज को, वो पूरा सामग्री सहित आप ले जाकर जहां पे होलिका दहन होने वाली है, पहले ही लकड़ियां इकट्ठा करके रखते होंगे सारे, तो उस जगह पर उस लकड़ी के अंदर वो सारा सामान जो है, जितना सामग्री था वो अंदर डाल के आ जाना, आप सिर्फ थाली वापस लेके आ जाना, ठीक है। कोशिश ये करना कि जब दहन होने का जो टाइम है आपको पंचांग में दिख जाएगा, उस टाइम के ठीक पहले पहले आप कर लो, आधा घंटा पहले, ठीक है।
या फिर 20 मिनट 15 मिनट पहले कर लो, ताकि वो जो सामग्री आप लेके जा रहे हो वो वहां जाते ही जितनी जल्दी होगा हो जाए वो जल जाए। इससे पूरा घर का उतारा हो जाएगा। और जो फ्लैट वाले हैं उनके लिए जित मतलब जहां पर आपका आपका फ्लोर है उस ओर अपना इंटेंट या मानसिक रूप से उस ओर दिखाते हुए हाथ को घुमा लेना सात बार एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज उल्टा, ठीक है, घुमा के सेम काम होलिका दहन होने के ठीक पहले वो सामग्री आपको डाल देना, ठीक है।